दोस्तों कि आपने कभी दुनिया की सबसे छोटी चिडिया को देखा है जिसका साइज मदुमख़्ी जितना बड़ा होता है और ये छोटी सी चिडिया अपने पंखों से पीछे की तरफ भी उड़ सकती है ये तो सिर्फ चिडिया है हमारी इस वीडियो में हम आपको दुनिया के सबसे छोटे चूहे मेंडक, बंदर और भोडे जैसे तमाम जानवरों से मिलवाएंगे जिनका साइज देखकर आप इने प्यार करने से खुद को रोक नहीं पाएंगे और अंत में तो एक ऐसा जानवर है जिसके बारे में जतना कहा जाए उतना कम है उसे देखने के लिए वीडियो में इसी तरह बने रही है और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक के बटन को दबाना मत भूलिए दोस्तो सबसे पहले आप इन छोटे छोटे बंदरों को देखिए जो कि बंदरों की सबसे छोटी प्रजाती है और इसलिए इन्हें फिंगर मंकी के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसका साइज लगबके एक उंगली जितना ही होता है ये बंदर ब्रजिल, कोलंबिया, एकवडोर, फीरू और बोलीबिया के जंगलों में पाये जाते हैं दुनिया के सबसे छोटे इन बंदरों की लंबाई 14 से 16 सेंटिमेटर ही होती है और वजन 100 ग्राम होता है अलाकि इनके जो पूछ होती है वो 18 सेंटिमेटर लंबी होती है वैसे दिखने में तो ये नॉर्मल बंदर की तरह ही दिखते हैं लेकिन दिमाग के मामले में इन बं जिसके लिए लोग लाखो रुपएता खर्च करने को तयार हैं मिनियेचर होर्स दोस्तो भले ही आप इस घोड़े के उपर सवार होकर घोड़ सवारी नहीं कर सकते लेकिन इसे देखकर आप खुद को रूख नहीं पाएंगे और बच्चे तो इस छोटे से घोड़े के नाम आइंस्टाइन रखा गया है और इस छोटे घोड़े के अंदर बोने होने के कोई सबूत नहीं मिले बलकि इस नसल के घोड़े जनम से छोटे होते हैं जो कि दुनिया में बहुत कम पाय जाते हैं लेकिन जहां कहीं भी आपको यह दिखेंगे आपका दिन बन जाएगा क्योंकि बच्पन में तो इनका साइज कुट्पे के बच्चो जैसा होता है और जब यह पूरी तरह से बड़े हो जाते हैं तब कहीं जाकर यह एक बकरी के बराबर होते हैं ब्रुकेशिया माइकरा क्या हो जब हम आपसे कहें कि एक चीन्टी से भी छोटा गिर्गिट पाया जाता है तो क्या हो आपको हमारी बातों पर यकीन होगा नहीं ना लेकिन दोस्तों ब्रुकेशिया माइकरा नाम का एक गिर्गिट दुनिया का सबसे छोटा गिर्गिट है साथ ही साथ इसका साइज एक चीन्टी जितना हुई होता है मैडागास करके जंगलों में पाय जाने वाले गिर्गिट दुनिया के सबसे छोटे रेप्टाइल्स जीव हैं दोस्तों ये गिर्गिट इतना छोटा होता है कि अगर आप इसे अपनी उंगली पर भी रखते हैं तो उंगली के उपर रखने के बावजूद इसका साइज बहुती छोटा होता है इसकी लंबाई मिश्किल से एक इंच होती है और इनका वजन 0.20 ग्राम होता है ये गिर्गिट अधिकतर जमीन पर मौझूद सुखे पत्तों के बीच में ही रहकर अपनी जिंदगी बताते हैं वैसे दोस्तों जब हम गिर्गिट के बारे में बात कर ही रहे हैं तो क्या आपको मालूम है गिर्गिट किस चीज के लिए फेमोस है रंग बदलने के लिए या फिर उचल कूद करने के लिए सवाल काफे इंटरस्टिंग है इसलिए कमेंट बॉक्स में जवाब देना मत भूलना स्पेकल्ड पडॉल पर टॉटोज दोस्तो कच्चुए एक ऐसे जानवर है जिनका साइज पूरी जिन्दगी बढ़ता रहता है पर आईए अब में लिए दुनिया के सबसे छोटे कच्चुए से जो की जादतर साउथ अफरिका की समुद्री तर्ट पर पाया जाता है जिसके लंबाई मातर 6-8 cm तक होती है और इनका वजन 95 ग्राम से 164 ग्राम की बीच होता है इन छोटे से दिखने वाले चूहों को नजर अंदाज करने की गलती मत करना क्योंकि इनका जो शैल होता है वो बहुती मदबूत होता है इनका छोटे आकार की वज़े से शिकारी चडिया इनका शिकार करने के लिए जपट्टा मारती है लेकिन ये दिमागदार कछोए पत्थरी ले इलाकों में छुप कर अपने आपको बचा लेते है दोस्तो चुहे तो आप लोग उन्हें बहुत देखे होंगे लेकिन ये जो चुहा आद देख रहे हैं ये दुनिया का सबसे छोटा चुहा होता है जिसे रोटन भी कहते हैं छोटा से दिखने वाले चुहे अधिक तर रिगिस्तानी इलाकों में पाय जाते हैं और पूरी तरह से ग्रो होने के बावजूद इनका साइज 4.5 cm ही होता है अलाकि इनकी पूँच कावी बड़ी होती है जो बैलेंस बनाए रखने में मदद करती है क्योंकि इनके पिछले दोनों पैर कंगारों की तरह होते हैं और उन्ही की तरह ये उचल कूद कर चलते हैं इसी वज़े से इन चूँओं की पूँच का साइज 3 cm से बड़ा होता है वैसे तो इन चूँओं के 4 पैर होते हैं लेकिन ये अपने आगे वाले दोनों पैरों का जादा इस्तमाल नहीं करते जिस वज़े से ज़्यादतर लोग ने दो पैरो वाला चूँओं भी कहते हैं इन पैरों से दिखने वाले चूहे बहुती फुर्ती ले लेते हैं लेकिन इनकी उमर मात्र 2 साल तक होती है उपर से ये दुनिया में बहुती कम पाई जाते हैं इस वज़े से इन्हें अपने घरों में पालने के लिए मूँ मांगी कीमत देने को तयार रहते हैं। दोस्तों इनन्ने और प्यारे से दिखने वाले जानवर के बारे में शायद ही आपने कभी सुना हो। जो कि दिखने में काफी अद्टक चुहे जैसे होते हैं। ये छोटा सा दिखने वाला जीव दुनिया का सबसे चोटा मैंमो है जिसका वजन मात्र दो गराम होता है। वो भी एक दिन में और सिर्फ इतना ही नहीं इनके जो दिल धड़कने के रफ्तार होती है वो बुलेट ट्रेन के रफ्तार से चलती हैं। जहां इनका दिल एक मिनिट में आट सो बार धड़कता है जो कि हम इंसानों के मुकाबले कई गुना जादा है दोस्तों वैसे तो आप लोग न एनकोंडा के और पाइथन जैसे बड़े बड़े सांपों के बारे में सुना होगा लेकिन अब हम जो आपको सांप दिखा रहे हैं ये दुनिया के सबसे छूटे सांप हैं जो ज़्यादा तर अफरीका में पाए जाते हैं दिखने में तो ये सांप कीचुई की तरह लगते हैं लेकिन इनका रंग अधिकतर बुरा या काला होता है और इनकी लंबाई 11 सेंटिमेटर होती है जो आपको अब तक बताए हुए सबी जानवरों से ज़्यादा लगरी होगी लेकिन आप ज़रा सांप का कंपैरेजन करके तो दीखिए क्योंकि कुछ सांप तो 11 फुट से भी ज़्यादा लंबे होते हैं ऐसे में इनका 11 सेंटिमेटर का होना कोई मामूली बात नहीं है उपर से सांप का जो शरीर होता है वो लचीला होता है और इनके अंदर मुड़ने की गजब की ख्षमता होती है और जब इसे गुड़ते हैं तो इनका अकार मुश्किल से 4 सेंटिमेटर तक ही रह जाता है अलाकि अच्छी बात यह है कि इनसे आपको डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये बिलकुल भी जहरीले नहीं होते मेडा में ब्रेट्स माउस लेमो दोस्तो पश्चिमी मेडा गास करके एक नैशनल पार्क में पाया जाने वाला लेमो और चूहा दुनिया का सबसे छोटा सस्टेन प्रानी है जिसका आकार लुक्स बहुत ही प्यारे होते हैं पूरी तरह से बढ़ने के बावजूद इनकी लंबाई मातर 92 मिलिमेटर होती है वजन की बात करें तो 30 ग्राम के होते हैं आपको बता दे इन प्यारे से छोटे चूहों की दुनिया में कई सरी प्रजातिया होती है लेकिन इसके बावजूद इनकी तादाद बहुत कम हैं ये चूहे दिखने में तो प्यारों होते ही हैं उनके साथ इनके अंदर फूर्ते भी कूट कूट कर भरी होती है बहुत कम वजन होने के कारण ये असानी से इदर उदर उचल कूट कर सकते हैं और इनकी रफ्तार भववत तेज होती है मासूम से शकल वाले इन चूहों को पालने के लिए लोग बड़ी से बड़ी कीमत देने को तयार है इनकी संख्या कम होने के कारण लोगों के डिमांड और ज़दा बढ़ जाती है अब आप देख रहे हैं दुनिया की सबसे छोटे मैंडग को जो किसी प्लास्टिक के खिलोने से भी जादा छोटे होते हैं इनकी लंबाई 7.7 मिलिमेटर होती है ये मैंडग अधिकतर जंगलों में पाए जाते हैं जो उचलने में भी माहिर है 2012 तक तो इन मैंडगों का कोई नामों निशान नहीं था लेकिन इसके बाद जब इनकी खोज हुई तो 22 मई 2013 को इन्हें International Institute of Species Exploration में विशू के सबसे छोटे मैंडग का खिताब मिला यामतर पर जंगलों में पक्तों के बीच रहते हैं ताकि ये खुद को छुपा सके वरना इने बड़े जीव अपना शिकार बनाने में कसर नहीं छोड़ेंगे आस्मान में उड़ने वाले चिडियों की एक से बड़ के रेक परजातिया मौजूद है लेकिन शायद ही आप लोगों ने आज से पहले इस बी हमिंग बर्ड के बारे में सुना हो जो की दुनिया की सबसे छुटी चिडिया होती है ये कूबा के घने जंगलों में पाय जाती है इस चिडिया की लंबाई 4.7 सेंटिमिटर ही होती है और इसका वजन मुश्किल से 2 ग्राम तक होता है दोस्तों ये छुटी सी चिडिया दुनिया भर में अपने साइज को लेकर बहुती जादा फेमस है क्योंकि इसका जो साइज है वो मदुमुक्खी से बस थोड़ा सा ही जादा होता है लेकिन इतने छोटे साइज के बावजूद ये बाकी सभी हमिंग बर्ड की तरह ही एक अच्छी उड़ान भर सकती है पर इनकी सबसे इंट्रस्टिंग चीज ये है कि ये पीछे की तरफ ही भी मुड़ सकती है और दाएं और माएं उड़ान भर सकती है इचिडिया एक दिन में पंदरासो से जादा फूलों के उपर घूंती है और इनका घूसला भी इनी की तरह बिल्कुल छोटा सा होता है तो दोस्तो ये थे दुनिया के सबसे छोटे जानवर अब आप इन पर क्या कहना चाहोगे कॉमेंट में बताना इसे तरह की वीडियोज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूला है दोस्तो आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोज दिख रही है जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें दोनों देखिएगा बहुत अच्छी वीडियो बनिए